नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पे वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं मैं सफलता की चाबी के बारे में। जी हाँ, यही सफलता की चाबी है। चाहे किसी भी फील्ड में आपको सफलता चाहिए, भले ही आप राजनीति में हो, भले ही आप बिजनेस करते हो, जॉब करते हो, किसी भी फील्ड में सफलता की चाबी के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं, जो वाकई आपको सफलता दिलाएगी। वो क्या है? वो है आपका व्यक्तिगत विकास। जी हाँ, व्यक्तिगत विकास ही सफलता की चाबी है। चाहे राजनीति की बात करें, बिजनेस की बात करें, जॉब की बात करें, हर फील्ड में सफलता दिलाएगा व्यक्तिगत विकास। यदि यदि आप समय के साथ ग्रो नहीं कर रहे हैं, आपके अंदर डेवलपमेंट नहीं हो रहा, आप विकास नहीं कर रहे हैं, तो आप सफलता नहीं पाएंगे, चाहे किसी भी फील्ड में आप हो। हर दिन आपको बदलना पड़ेगा। जॉब में जब आप जॉब करते हैं तो आपको क्या मिल रहा है ये मत देखिए, ये देखिए आप किस तरह के व्यक्ति बन रहे हैं हर दिन। आप बिजनेस कर रहे हैं तो ये मत देखिए कि शुरुआत में आपकी अर्निंग कितनी है, आप ये देखिए कि आप क्या कुछ नया सीख पा रहे हैं, वहां नहीं सीख पा रहे हैं। राजनीति में है, आगे बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं, इस पर देखिए कि बढ़ते बढ़ते क्या आप अलग व्यक्ति बन रहे हैं, पहले से ज़्यादा बेहतर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। यदि आप बेहतर नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब आप सफल नहीं होंगे, आप गलत रास्ते पर चल रहे हैं। चाहे ग्रोथ थोड़ी हो या ज़्यादा हो, लेकिन व्यक्तित्व में ग्रोथ होनी चाहिए। और कोई भी व्यक्ति किसी भी जिम्मेदारी को तब तक नहीं संभाल सकता जब तक वो उस जिम्मेदारी को संभालने के लायक ना बन जाए, उसका व्यक्तित्व इस स्तर का ना हो जाए, तब तक वो उस जिम्मेदारी को नहीं संभाल पाएगा। कई बार हमने देखा है, आपने भी देखा है, कई लोगों को विरासत में बहुत पैसा मिल गया, कोई बड़ा बिजनेस, बड़ा एम्पायर मिल गया, राजनीति में कोई बहुत बड़ा पद मिल गया विरासत में, और फिर वो लोग फेल हो गए। उस पद के बाद भी, पैसा मिल जाने के बाद भी, उस बड़े एम्पायर को मिल जाने के बाद भी वो उसको संभाल नहीं पाए। कारण क्या था? उनका व्यक्तित्व का विकास इस लेवल का था और बिजनेस उनको बहुत बड़े लेवल का मिल गया। अब हुआ क्या, वो इस लेवल पे पहुंच तो गए लेकिन व्यक्तित्व का विकास नहीं किया, तो आहिस्ता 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 बिजनेस का लेवल नीचे आ गया, और जिस लेवल पर उनका व्यक्तित्व का विकास हुआ था उस लेवल तक ही वो राजनीति, बिजनेस या जॉब में वहां आकर रुक गए। यदि यदि आप चाहते हैं कि आप बड़े स्तर की किसी चीज को संभालें, कोई बड़ी जिम्मेदारी, बड़ा दायित्व आपको मिले, तो पहले अपने व्यक्तित्व को बड़ा करिए, पहले अपने व्यक्तित्व के गुणों को डेवलप करिए, और जब गुण डेवलप हो जाएंगे, बड़े लेवल की चीज़ों को संभालने लायक हो जाएंगे, तब आपको बड़ी चीज़ अगर मिलेगी तो आप उसको आसानी से संभाल पाएंगे। अक्सर मैं भी बड़ा हैरान होता था, बहुत सारे लोगों को देखता था राजनीति में, बिजनेस में, उन्हें विरासत में बहुत कुछ मिला, और कई बार लगता था कि अगर हमें मिलता तो शायद हम तो इनसे बेहतर कर जाते। लेकिन बाद में जब सीखा तो समझ में आया कि नहीं, क्योंकि व्यक्तित्व विकास नहीं था, उसको संभालने का दायित्व को संभालने के लायक वह व्यक्ति नहीं था, और बड़ा दायित्व मिल भी गया तो वो वो संभाल नहीं पाएगा। और ये जो व्यक्तित्व विकास होता है ये सतत प्रक्रिया है, लगातार निरंतर चलने वाली है, और ये आहिस्ता आहिस्ता ही होगा।
जो कहते हैं ना उम्र के साथ तजुर्बा आता है, तजुर्बा इसलिए आता है क्योंकि वो समय अगर व्यक्ति अपने व्यक्तित्व विकास में लगाता रहे तो। ये नहीं होती कि आप 10 साल सोते रहें और फिर आप कहें कि 10 साल मुझे एक्सपीरियंस हो गया, तो वो एक्सपीरियंस नहीं। 10 साल नौकरी कर ली, किसी ने कहा मुझे 10 साल का नौकरी का तजुर्बा हो गया, 10 साल मैं राजनीति में राज, राजनीति का तजुर्बा हो गया, 10 साल मैंने बिजनेस कर लिया, मुझे बिजनेस का तजुर्बा हो गया। लेकिन इस बिजनेस, नौकरी या राजनीति करते हुए आपके व्यक्तित्व में कितना विकास हुआ, आपने कितना नया सीखा, कौन से नए गुण आपने अंदर, अपने अंदर डेवलप किए, कौन सी पुरानी आदतों को, बुरी आदतों को छोड़ा। और यदि यदि आपका व्यक्तित्व में विकास नहीं हुआ, यदि आप डेवलप नहीं हुए, आपको सफलता नहीं मिलेगी। यदि दे भी दी जाए विरासत में कोई चीज, कहीं से आप इधर उधर कुछ करके गड़बड़ घोटाला करके कोई बड़ा पद ले लें, कोई बड़े जिम्मेदारी ले लें, कोई बड़ा बिजनेस ले लें, कोई बड़ा पैसा ले लें, आप देखिएगा वो एक ना एक दिन छूट जाएगा, टूट जाएगा, वो समाप्त हो जाएगा और आप वापस उसी स्तर पर आ जाएंगे जिस स्तर का आपका व्यक्तित्व विकास था, जिस स्तर के आपके व्यक्तित्व के गुण थे। आपने अगर अपने पर्सनल ग्रोथ के लिए काम नहीं किया, अपने आप को समय के साथ अपडेट अपग्रेड नहीं किया, तो डेफिनेटली आप पीछे रह जाएंगे। आप देखते हैं बड़ी-बड़ी कंपनियां लॉन्च करती हैं अपने मोबाइल फोन्स और छः महीने में नया मॉडल ले आती हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को अपडेट और अपग्रेड कर रही हैं। आप अपने आप को अपडेट अपग्रेड क्यों नहीं कर रहे हैं? और मैं कई फ्री सेशंस में, कई वीडियोस में मैं बोल चुका हूं कि जो लोग आगे बढ़ते हैं, सफल होते हैं, वो लगातार कुछ नया सीखते रहते हैं। जो लोग वाकई इतिहास रचते हैं उन्हें देखिएगा, वो रोज़ हर दिन कुछ नया सीख रहे होते हैं, वो अपनी ग्रोथ पर काम कर रहे होते हैं, क्योंकि उनको पता है यही, यही की ऑफ सक्सेस है, यही चाबी है सफलता की, ये गुरु मंत्र है। यदि हमने अपने व्यक्तित्व विकास को डेवलप कर लिया, अपने व्यक्तित्व विकास पे काम किया और हम लगातार डेवलप होते गए समय के साथ, तो हम नौकरी में रहेंगे वहां भी हम ग्रो करेंगे, बिजनेस में रहेंगे वहां भी हम ग्रो करेंगे, राजनीति में रहेंगे वहां भी हम ग्रो करेंगे, जहां भी जाएंगे वहां हम ग्रो करेंगे ही। और जो लोग, जो लोग अपने ऊपर मेहनत कर रहे होते हैं वो देखिएगा, वो जॉब में भी ग्रो करते रहते हैं, बिजनेस में भी करते रहते हैं, हर जगह जहां जाते हैं वो अपनी एक छाप छोड़ते हैं। क्यों छोड़ते हैं? क्यों? क्योंकि वो ग्रो कर रहे हैं। वो इस चीज़ पे फोकस नहीं करते उनको कितना पैसा मिल रहा है, वो देखते हैं मैं किस तरह का व्यक्ति बन रहा हूँ, क्या मैं सफल लोगों वाले गुण सीख रहा हूँ, क्या मैं निरंतर कुछ नया कर रहा हूँ, क्या मैं अपने पर्सनैलिटी में कुछ बदलाव लेकर के आ रहा हूँ, क्या मैं अपने काम करने के ढंग में कुछ बदलाव ला रहा हूँ। और यदि नहीं ला रहा हूँ तो पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल एक जगह काम कर लेने का मतलब उस चीज़ का एक्सपीरियंस हो जाना, निरंतर उसी लेवल पर रह जाना है। एक्सपीरियंस का मतलब ये होता है कि आप पहले से क्या बेहतर बन पाए। एक, एक लेवल पर रह करके आप ये सोचते हैं कि आपका दस साल क्योंकि आपने वहां गुजार दिया तो आपका एक्सपीरियंस काउंट कर लिया जाए। नहीं, ऐसे नहीं काउंट किया जाता है। काउंट किया जाता है कि आपने इन दस सालों में क्या बदलाव किया, क्या कंपनी में आपकी वजह से कुछ बदलाव हुआ, कुछ नए आइडियाज, नए थॉट्स आपने दिए, क्या आपने काम करने के ढंग को कुछ आसान बनाने की कोशिश की, क्या आपने कोई नया ऐसा आइडिया दिया जिससे कंपनी की ग्रोथ हो सकती थी, पार्टी की ग्रोथ हो सकती थी, जिस बिजनेस में आप थे उस बिजनेस में कुछ नए आइडियाज, नए थॉट्स ला सकते थे।
और जिन लोगों ने लाए हैं उन्होंने इतिहास रचा है। ये ये यूट्यूब किसी की थॉट ही तो था, ये इंटरनेट किसी का थॉट प्रोसेस ही तो था कि जो आज आप मुझे सुन पा रहे हैं या दुनिया में कहीं भी बैठा व्यक्ति किसी को भी सुन सकता है। ये ये रिवोल्यूशन थे। कुछ लोगों ने सोचा, कुछ लोगों ने हट करके काम किया, लीक से हट करके सोचने की कोशिश की, कुछ नया करने का प्रयास किया, कुछ ऐसे परिवर्तन पर फोकस किया जो वाकई इतिहास रच गए। आप भी कर सकते हैं। और अगर सफल होना चाहते हैं तो व्यक्तित्व विकास पर फोकस करिए। मेरा सारा फोकस इसी पर है। आप अपने आप को बदलिए और कोई भी व्यक्ति तब तक किसी को बदलने के लिए मजबूर नहीं कर सकता जब तक वो खुद बदलना ना चाहे। जब मैं बेवकूफ़ था तो मैं सोचता था कि मैं लोगों को बदल दूंगा, लेकिन अब मैं समझदार हूं तो मैं जानता हूं लोगों को तब तक नहीं बदला जा सकता जब तक लोग बदलने को खुद तैयार ना हों। इसलिए कभी लोगों को बदलने का प्रयास मत करिए, खुद को बदलिए। मैं हमेशा अपने आप को बदलता हूं, अपना एग्जाम्पल देता हूं और मैं बताने की कोशिश करता हूं कि मैंने ये चेंजेस ऐसे किए, मुझे कोई जानता नहीं था, आज वो लोग मुझे जानते हैं क्योंकि मैंने रोज़ नया सीखा सीखा, फिर लोगों को सिखाना शुरू किया। फिर भी किसी को ये नहीं कहा कि तुम मेरे हिसाब से बदल जाओ, मैं कह रहा हूं इसलिए बदल जाओ, नहीं, इसको इंप्लीमेंट करो, टेस्टिंग करो, चेक करो और मेरी बातों में अगर कुछ लगे सच्चाई है तो उसमें जो सच्चाई वाला पार्ट है उसको स्वीकार कर लो। और हर किसी को अपने मतलब की कुछ ना कुछ चीज़ें मिल जाती हैं, उस सच्चाई को जो स्वीकार कर लेते हैं वो बदलते भी हैं। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने राजनीति के शिकार थे और आज वो राजनीति का हिस्सा है, चुनाव जीत लिए उन्होंने सिर्फ यूट्यूब की वीडियो सुन करके। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने आप को बदलने के लिए स्वीकार किया। सबसे पहले तो ये स्वीकार किया कि वही वही है कारण अपनी सफलता या असफलता का, और यदि वो अपने आप को बदलने को तैयार होंगे और बदलेंगे, समय के साथ, सिचुएशन के साथ अपने आप को अपडेट अपग्रेड करेंगे, तो आज नहीं तो कल सफलता जरूर मिलेगी। और उन्होंने जब इस मार्ग पर चले तो उन्होंने सफलता भी पाई। तो मैंने कोशिश की आज आपको बताने की सफलता की चाबी क्या है, और हर किसी के लिए सफलता की चाबी है, हर फील्ड के लिए सफलता की चाबी है अपने व्यक्तित्व का विकास करना, समय के साथ अपने आप को अपडेट अपग्रेड करना। कोशिश करूंगा आगे भी आपको गाइड करता रहूं। कोई और डाउट है, कोई और सवाल है, किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट में लिख सकते हैं। ट्रेनिंग लेना चाहें तो यूट्यूब के माध्यम से देखिएगा, सब्सक्राइब से ज्वाइन बटन है ब्लू कलर का, वहाँ क्लिक करेंगे, बहुत सारी ऑप्शंस आ जाएंगी, आप ज्वाइन कर सकते हैं, बहुत सारी ट्रेनिंग ले सकते हैं। ट्रेनिंग हमारी वेबसाइट पर भी मिल जाएगी ऑनलाइन। हमारी वेबसाइट है W W W dot I P L India dot O R G, वहाँ भी जाकर के ऑनलाइन ट्रेनिंग मिल जाएगी। मुझसे बात करना चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, दो चार पाँच मिनट बात करें, वो डायरेक्ट बात कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँ आपको गाइड कर पाऊँ। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।